प्रश्न नौ, भागफल निकालिए। प्रश्न नौ का पहला, एक दशमलव पाँच भागा शून्य दशमलव तीन, तो भागफल निकालना है। एक दशमलव पाँच को शून्य दशमलव तीन से भाग देना है, तो हो जाएगा यहाँ पे देखिए पंद्रह बटा दस भागा तीन बटा दस। अब देखिए दस कहाँ से आ गया, तो दशमलव के बाद, दशमलव के दाएँ तरफ एक अंक है, यानी दशमलव के बाद क्या है, एक अंक है, तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में एक पे एक शून्य देंगे। कितना शून्य देंगे एक पर, एक शून्य, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है। यहाँ भी देखिए दशमलव के बाद एक अंक है तो एक शून्य देंगे एक पर, ठीक है। तो शून्य दशमलव तीन हो जाएगा तीन बटा दस, दशमलव हटा करके, और एक दशमलव पाँच हो जाएगा पंद्रह बटा दस, दशमलव हटाएंगे तो। तो इसको हम लिख लेंगे पंद्रह बटा दस गुना दस बटा तीन, भाग का चिन्ह हटा के जब गुना का चिन्ह देंगे तो तीन बटा दस हो जाएगा दस बटा तीन, तो दस से दस कट जाएगा, तीन पचे पंद्रह, यानी इसका उत्तर कितना आ गया पाँच। तो एक दशमलव पाँच को जब शून्य दशमलव तीन से भाग देंगे तो आ जाएगा पाँच। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे। दूसरा, चार दशमलव नौ भागा शून्य दशमलव सात, तो यहाँ पे लिख लेंगे उनचास बटा दस भागा सात बटा दस। तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में दस लिखेंगे, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे। यहाँ भी देखिए दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे बटा में। तो इसको लिख लेंगे उनचास बटा दस गुना दस बटा सात, ठीक है। गुना, जब इसको गुना में बदलेंगे तो सात बटा दस हो जाएगा दस बटा सात, तो दस से दस कट गया, सात सते उनचास, यानी इसका उत्तर आएगा सात। तो चार दशमलव नौ को शून्य दशमलव सात से भाग देने पर आ जाएगा सात।
तीसरा प्रश्न, चौवालीस दशमलव एक भागा दो दशमलव एक, तो चौवालीस दशमलव एक को दो दशमलव एक से भाग देना है। तो देखिए इसको हम लिख लेंगे चार सौ इकतालीस बटा दस भागा इक्कीस बटा दस। तो देखिए दशमलव के बाद एक अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे एक शून्य हो जाएगा। यहाँ पे भी दशमलव के बाद एक अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे एक शून्य देंगे बटा में, तो चार सौ इकतालीस बटा दस हो गया, ये हो गया इक्कीस बटा दस। अब भाग का चिन्ह है यानी भिन्न का भागा है, तो अब लिख लेंगे चार सौ इकतालीस बटा दस गुना दस बटा इक्कीस। तो यहाँ पे जब गुना का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा इक्कीस बटा दस, क्या हो जाएगा दस बटा इक्कीस, दस से दस कट जाएगा, ठीक है, दस से दस कट गया। अब देखिए इक्कीस से चार सौ इकतालीस कट जाएगा, इक्कीस गुना इक्कीस होता है चार सौ इकतालीस, इक्कीस यानी चार सौ इकतालीस इक्कीस से इक्कीस बार में कट जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा इक्कीस। तो इक्कीस से चार सौ इकतालीस यानी चार सौ इकतालीस को जब इक्कीस से भाग देंगे तो कितना आएगा इक्कीस, यानी इक्कीस गुना इक्कीस होता है चार सौ इकतालीस। तो इक्कीस से चार सौ इकतालीस को इक्कीस बार में काट देंगे तो इक्कीस से यहाँ पे देखिए सिर्फ बच गया, बाकी सब कट गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा इक्कीस। यानी चौवालीस दशमलव एक को दो दशमलव एक से भाग देने पे कितना आएगा इक्कीस आएगा। प्रश्न चार, तीन सौ पंद्रह भागा एक दशमलव पाँच, तीन सौ पंद्रह को एक दशमलव पाँच से भाग देना है, तो तीन सौ पंद्रह भागा लिख लेंगे पंद्रह बटा दस। तो दशमलव के बाद एक अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में दस आ जाएगा। देखिए दशमलव के बाद एक अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे एक शून्य देंगे, तो तीन सौ पंद्रह भागा पंद्रह बटा दस हो गया। तो अब लिख लेंगे तीन सौ पंद्रह गुना दस बटा पंद्रह। जब यहाँ पे गुना का चिन्ह देंगे तो पंद्रह बटा दस हो जाएगा दस बटा पंद्रह। अब पंद्रह से तीन सौ पंद्रह कितना बार में कट जाएगा? तो देखिए पहले पाँच से काट लेते हैं, पाँच तिया पंद्रह, पाँच से ये भी कट जाएगा, पाँच छः तीस, एक इधर गया पंद्रह हो गया तो पाँच तिया पंद्रह, तो पाँच से काट लिए, देखिए पाँच तिया पंद्रह और तिरसठ पचे तीन सौ पंद्रह, ठीक है, तो पाँच से तीन सौ पंद्रह कितना बार में कट जाएगा? तिरसठ बार में। अब तीन से तिरसठ कितना बार में कटेगा? तीन दूना छः, तीन गुना एक तीन, इक्कीस बार में, इक्कीस तिया तिरसठ, तो देखिए तीन से तिरसठ को इक्कीस बार में काट दिए तो इक्कीस गुना दस कितना हो जाएगा? दो सौ दस। इक्कीस गुना दस हो जाएगा दो सौ दस, तो इसका उत्तर आएगा दो सौ दस। तो तीन सौ पंद्रह को एक दशमलव पाँच से जब भाग देंगे तो आ जाएगा दो सौ दस। पांचवा प्रश्न, दो दशमलव शून्य पाँच भागा दो दशमलव पाँच, तो दो दशमलव शून्य पाँच को दो दशमलव पाँच से भाग देना है, तो यहाँ पे लिख लेंगे दो सौ पाँच बटा सौ भागा पच्चीस बटा दस। तो दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे दो शून्य देंगे, यानी दो सौ पाँच बटा सौ हो जाएगा। यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है तो दशमलव हटाने पे एक पे एक शून्य देंगे तो दो सौ पाँच बटा सौ भागा पच्चीस बट बटा दस, तो हो जाएगा दो सौ पाँच बटा सौ गुना दस बटा पच्चीस, ठीक है। अब देखिए दस से दस बार में सौ कट जाएगा, दस गुना दस सौ होता है, पाँच से काट लेते हैं, पच पचे पच्चीस, पाँच चौक बीस, पाँच गुना एक पाँच, तो पाँच से दोनों को काट लिए, देखिए पच पचे पच्चीस और इकतालीस पचे दो सौ पाँच, ठीक है। अब यहाँ पे कितना आ गया, तो यहाँ पे आ गया इकतालीस बटा दस गुना एक बटा पाँच, इस तरह से आ गया। देखिए इकतालीस बटा दस गुना, यहाँ पे ऊपर में कुछ नहीं है तो एक है, तो एक बटा पाँच लिख देंगे, तो इकतालीस बटा दस गुना एक बटा पाँच आ गया।
अब इकतालीस को जब दस से भाग देंगे तो आ जाएगा चार दशमलव एक, तो चार दशमलव एक बटा पाँच, चार दशमलव एक बटा पाँच आ गया। अब चार दशमलव एक को पाँच से भाग दे देंगे तो आ जाएगा, देखिए यहाँ पे रफ कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो पाँच से चार दशमलव एक को भाग दे देते हैं, क्योंकि बटा में पाँच है, इसका मतलब चार दशमलव एक को पाँच से भाग देना है। तो देखिए चार तो लगेगा नहीं पाँच से, ठीक है, पूरा पूरी इकतालीस लगेगा, यानी दशमलव देना पड़ेगा यहाँ पे। तो शून्य दशमलव पच्चीस अठी चालीस होता है, तो यहाँ पे चालीस लिखेंगे, एक आ जाएगा। तो दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य दे सकते हैं, तो पाँच दूना दस, यानी शून्य दशमलव आठ दो। इसका उत्तर कितना हो जाएगा, शून्य दशमलव आठ दो, शून्य दशमलव आठ दो। तो चार दशमलव एक को पाँच से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव आठ दो। तो यहाँ पे देखिए कैसे लगाए हैं, चार दशमलव एक है, बीच में दशमलव है, चार नहीं लगेगा पाँच से तो इकतालीस पूरा पूरी लग जाएगा, लेकिन बीच में दशमलव है इसलिए यहाँ पे दशमलव दे दिए, दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है तो शून्य दशमलव पहले लिख देंगे, फिर पच्चीस अठी चालीस लगा लेंगे तो इकतालीस है ऊपर, तो इकतालीस में से चालीस घटाएंगे एक आ जाएगा। अब दशमलव यहाँ पे दिया हुआ है तो एक शून्य दे सकते हैं, तो फिर पाँच दूना ये दस हो जाएगा, फिर तो पाँच दूना दस लगा देंगे, यानी शून्य दशमलव आठ दो इसका उत्तर होगा।